गीता जयंती हिंदुओं का महत्वपूर्ण त्योहार है। पौराणिक ग्रंथों में गीता को सर्वोपरि स्थान प्राप्त है और गीता को पवित्र ग्रंथ माना गया है। मार्गशीर्ष मास के शुक्ल कुरुक्षेत्र में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को भगवत गीता का उपदेश दिया था, जिस कारण इस तिथि को गीता जयंती के नाम से जाना जाता है। मोक्षदा अर्थात मोह का क्षय। यह एकादशी मोह का विनाश करने वाली है, जिस कारण इसका नाम मोक्षदा एकादशी रखा गया है। गीता ज्ञान का सागर है। गीता ने समस्त मानव जाति को एक नई दिशा प्रदान करी। द्वापर युग में मार्गशीर्ष शुक्ल एकादशी के दिन कुरुक्षेत्र में श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को ज्ञान का मार्ग दिखाते हुए गीता के उपदेश दिए गए। गीता में छोटे छोटे 18 अध्याय हैं। पहले छह अध्याय में कर्म योग, फिर अगले छह अध्याय में ज्ञान योग और अंतिम के छह अध्याय में भक्ति योग के उपदेश हैं। ऐसा माना जाता है कि गीता का जन्म कलयुग के प्रारंभ में तीस हजार वर्ष पहले ही हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि जब अर्जुन ने महाभारत के युद्ध में कुरुक्षेत्र की भूमि पर शत्रुओं के रूप में अपने सामने अपने ही प्रियजनों, गुरु और अपने भाई बंधु को देखा तो उनका धनुष उनके हाथ से छूटने लगा और वहअत्यंत विचलित हो गए। अर्जुन ने युद्ध में शस्त्र उठाने के लिए इनकार कर दिया। तब भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं नंदीघोष रथ के सारथी के रूप में मार्गशीर्ष शुक्ल एकादशी के दिन कुरुक्षेत्र की भूमि पर अर्जुन को धर्म और कर्म का उपदेश दिया। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन के मन में उठने वाले अनेक प्रकार के सवालों के रहस्य को सुलझाया और अर्जुन को सही और गलत का मार्ग निर्देशन करा। श्री कृष्ण ने कहा, संसार में मनुष्य कर्म बंधनों से जुड़ा हुआ है और इस आधार पर उसे कर्मों के दो पथों में से किसी एक का चयन करना होता है। इस प्रकार श्री कृष्ण ने अर्जुन के मन में उठने वाली समस्त शंकाओं का समाधान करा और इस प्रकार अर्जुन की शंकाओं का समाधान करते हुए गीता का आधार बनते हैं और कृष्ण के उपदेश से अर्जुन को परम ज्ञान की प्राप्ति होती है और वह कर्म की ओर बढ़ने में सहायक होते हैं। गीता आत्मा एवं परमात्मा के स्वरूप को व्यक्त करती है। भगवान श्री कृष्ण ने बताया कि मानव जाति में तीन तरह के गुण व्याप्त हैं और जो इन तीनों गुणों से ऊपर उठकर है वह मुझे अति प्रिय है। इस प्रकार श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान देकर कर्म का महत्व समझाया और इस प्रकार अनेक कार्यों को करते हुए एक महान युग प्रवर्तक के रूप में सबका मार्गदर्शन किया और कुरुक्षेत्र की भूमि में इस प्रकार गीता का जन्म हुआ। गीता जयंती के दिन ही मोक्षदा एकादशी मनाई जाती है, इसीलिए इस दिन लोग व्रत करते हैं।
प्रातःकाल उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर स्नान आदि करें। तुलसी की मंजरी तथा धूप दीप से भगवान दामोदर का पूजन करना चाहिए। उपवास रखें, दिन भर भगवान का स्मरण करते रहें, रात्रि में जागरण करें, द्वादशी को एक बार भोजन करें। गीता जयंती के दिन श्रीमद् भागवत का पाठ किया जाता है। जिनके पितर बुरे कर्मों की वजह से नीच योनि में पड़े हों, इस एकादशी का व्रत करके अपना पुण्य दान अपने पितरों को देकर अपने पितरों को मोक्ष की प्राप्ति करा सकते हैं। गीता जयंती के दिन गीता के उपदेश पढ़े और सुने जाते हैं और कई जगह वाद विवाद का आयोजन भी होता है। गीता मात्र हिंदू धर्म को ही नहीं अपितु संपूर्ण मानव जाति को ज्ञान बल प्रदान करती है। इसमें सतयुग से लेकर कलयुग तक के मनुष्य के कर्म और धर्म का ज्ञान है, जो श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को दिया गया। गीता जयंती के दिन लोग भागवत गीता का पाठ हैं और कृष्ण मंदिरों में गीता का पाठ और पूजन होता है। आरती और भजन गाए जाते हैं। गीता लाल कपड़े में बांधकर अपने घर के मंदिर में ना रखें, बल्कि गीता के उपदेशों को पढ़कर गीता ज्ञान के सूर्य के समान प्रकाश को अपने अंदर और अज्ञान के अंधेरे को नष्ट करके गीता के संदेशों को आत्मसात कर अपने जीवन को सही मायने में बदलने का प्रयत्न करें। गीता का चिंतन करने से अज्ञानता का नाश होता है और आत्मज्ञान की प्रवृत्ति होती है। गीता मरना सिखाती है और जीवन को धन्य बनाती है। गीता का ज्ञान प्राप्त करके आप अपने जीवन को समस्त विकारों से मुक्त कर सकते हैं। अतः गीता का पाठ प्रारंभ करें और प्रतिदिन थोड़ी देर गीता को अवश्य ही पढ़ें। इस प्रकार की अन्य बातें, व्रत कथाएं और उपाय जानने के लिए हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।